नमस्कार दोस्तों, stock market स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंदर सिर्फ कंपनी का अपडेट नहीं, कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स भी आपके साथ शेयर करूंगा, जिस टेक्निकल चार्ट पैटर्न को यूज़ करके मैं खुद ट्रेड लेकर कंटिन्यू कर रहा हूँ, तो उसी के बारे में चर्चा करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो फर्स्ट जो कंपनी है उसके नाम है बीएसई लिमिटेड। देखिए बीएसई लिमिटेड आप सभी जानते हैं इंडिया के सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कंपनी है, और इस कंपनी जिस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है वो बहुत स्लो मूवमेंट में है। क्योंकि देखिए एनएससी को अगर देखेंगे तो कोई भी अगर एनएससी के माध्यम से अगर कोई भी ट्रेड लिया जाता है तो वहाँ पे चार्जेस बहुत ज़्यादा लिया ज़्यादा देखने को मिलता है, और बीएसई के अंदर जो ट्रेड होता है तो उसमें चार्जेस बहुत कम है। और एनएससी में सबसे ज़्यादा ट्रेड अभी ट्रेडिंग पर्पस में देखा है तो सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग एनएससी में ही होते हैं, क्योंकि बीएसई में लोग उतना ज़्यादा ट्रेड नहीं करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एनएससी के अंदर ही ट्रेड होता है। तो बेसिकली देखा जाए तो एनएससी अभी तक मार्केट में लिस्टिंग नहीं है, जिसका फ़ायदा डायरेक्टली आपको बीएसई के ऊपर मिलता हुआ देखने को मिलेगा। तो जैसे बीएसई का बिजनेस क्या है, ट्रेडिंग इन इक्विटी, साथ ही साथ करेंसी, साथ ही साथ debt insurance, sorry debt instrument and derivatives and mutual funds. इस तरीके से कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। और कंपनीज के ऊपर जो बिजनेस स्टार्ट हुआ था nine eighteen seventy five, eighteen seventy five में स्टार्ट हुआ, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट राज कर रहे थे इंडिया में, तब से लेकर बीएसई का एक्सचेंज स्टार्ट हुआ और एशिया का सबसे पुराना एक्सचेंज है। और साथ ही साथ आप ये भी देखेंगे तो कंपनी का वैल्यूएशन थोड़ा सा मुझे हाई लगा, जिसके चलते थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि वैल्यूएशन पी रेशियो लगातार हाई करते चले गए और इसका एवरेज पी रेशियो निकल कर आ रहा है करीबन 31 और कंपनी का करंट पी रेशियो निकल कर आ रहा है करीबन करीबन 95 के आसपास। तो कुछ इस तरीके से सिचुएशन देखने को मिले। बाकी बीएसई के ऊपर जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न बना कुछ इस तरीके से लेवल्स में बना। इस लेवल्स के हिसाब से बात करूँ तो कंपनी देखिए एक रेंज के बेसिस में कंपनी काम किया, फाइनली ब्रेकआउट हुआ और जब भी इस रेंज को रिटेस्ट करेगा और उसके बाद ब्रेकआउट करेगा तो मैं यहाँ पे कुछ क्वांटिटी एडिंग करूँगा एज ए ट्रेडिंग पर्पस में। क्योंकि देखिए यहाँ पे एक बॉटम बना, यहाँ पे एक बॉटम बना और यहाँ पे एक बॉटम बना, तीन बार बॉटम बना, जिस तरीके से एक डब्लू पैटर्न क्रिएट हुआ और फाइनली ब्रेकआउट हुआ। इसका मतलब एक ना एक बार वो रिटेस्ट जरूर करेगा। रिटेस्ट करने के बाद ही एक जर्नी फिर से मैं यहाँ पे लेने वाला हूँ, क्योंकि हमेशा आपको रिटेस्ट में एंट्री लेना है। ऐसे नहीं कि यहाँ पे ब्रेकआउट होने के बाद हमेशा वो नीचे आएगा, यहाँ से ऊपर भी जा सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, मगर मैं रूल्स को फॉलोअप करके चलता हूँ। यहाँ पे अगर रिटेस्ट करे उसके बाद ब्रेकआउट करे तो कंफर्मेशन ज़्यादा रहेगा कि बायर बहुत ज़्यादा एक्टिव है उसको ऊपर ले जाने के लिए। तो सारी चीज़ों को समझ कर काम करिएगा, क्योंकि सिचुएशन वाइज बात करूँ तो कंपनी इसके ऊपर इस रेंज के जब भी ब्रेकआउट किया तो एक स्ट्रांगली अपट्रेंड जाने का चांसेस है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर आप सारी चीज़ों को एक बार वेरीफाई करना।
उसके बाद काम करना, क्योंकि कंपनी का सिर्फ परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स भी बहुत शानदार है। जो पिछले बार से दो सौ उनचालीस करोड़ के आसपास टोटल सेल्स था, इस बार वो बढ़ के हो चुके हैं 426 करोड़ के आसपास। और एक्सपेंस भी कंपनी शानदार तरीके से मेंटेन किए और जिसके चलते कंपनी का नेट प्रॉफिट 48 करोड़ से 100 करोड़ तक पहुंच चुके हैं। बेस्ट तरीके से कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन हो रहा है। हाँ, बीच में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिला था 450 करोड़ के आसपास। इसको देखकर चिंता मत करना, क्योंकि कंपनी का खुद के कोर बिजनेस में प्रॉफिट नहीं आया था, सेल्स नहीं आया था, कंपनी के आधा इनकम से कंपनी के सेल्स आया था, जिसके चलते कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा देखने को मिला है। बाकी एज ए इन्वेस्टर इस कंपनी के ऊपर हर कोई इन्वेस्टर कंटिन्यू करना चाहते हैं, चाहे वो एफ I S हो, चाहे डी एस हो, चाहे पब्लिक हो। और अदर्स भी इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं। अभी इस अदर्स के अंदर कौन-कौन है यहाँ पे तो वो डेटा नहीं है, तो फिर भी एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर के माध्यम से कंटिन्यू किया जा रहा है। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। देखिए, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंस टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना है। वो अगर आप देखेंगे तो फाइनली देखिए, जो मेरा जो एंट्री लेवल था वो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि जब भी इस तरीके से रेंज बनेगा, एक बार रिटेस्ट करेगा तो मैं उस जगह पे एंट्री लूँगा। तो फाइनली यहाँ पे देखिए एक रेंज क्रिएट हुआ, उसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और मैं इंतजार किया कब रिटेस्ट करेगा। तो फाइनली यहाँ पे रिटेस्ट करने के बाद एक रेड कैंडल के बाद एक ग्रीन कैंडल दिखा, तो मैंने क्या किया, इस लेवल में एंट्री लिया। और एंट्री लेने के बाद जो मेरा यहाँ पे टारगेट रेशियो रहेगा वो टारगेट कुछ इस तरीके से रहेगा। जितना स्टॉप लॉस रखूँगा, मतलब मेरा स्टॉप लॉस इस रेंज के नीचे है और target one is to three ratio का रहेगा। One is to three ratio का मतलब है और करीबन करीबन यहाँ पे जो रेंज निकल कर आ रहा है, मैं एक बार रेंज आपको मार्किंग करके दूँ तो और भी आपको क्लियर कट सारे चीज़ों को समझ में आ जाएगा। तो जो यहाँ पे रेंज निकल कर आ रहा है करीबन करीबन इस लेवल तक टारगेट रहेगा। तो इस लेवल का मतलब कौन सा है? लेवल का मतलब है 1449 के आसपास। तो इस तरीके से मैं टारगेट लेकर चलता हूँ। जब भी कोई लेवल को ब्रेकआउट होते हैं उसके बाद रिटेस्ट करने के बाद ही ब्रेकआउट कंफर्मेशन करता है, तो अब उसके ऊपर मैं एंट्री लेता हूँ और मेरा स्टॉप लॉस रहता है उस रेंज के नीचे और मेरा टारगेट रहता है one is to three ratio का। देखिए, हर किसी का टारगेट लेने का अलग-अलग थिंकिंग होता है। मैं हमेशा इस तरीके से टारगेट को लेकर चलता हूँ। हाँ, ऐसे नहीं कि हमेशा मुझे टारगेट हुआ है, बहुत बार लॉसेस भी हुआ क्योंकि मेरा टारगेट बहुत बड़ा है। कभी-कभी one is to, one is to, two point five percent का टारगेट देने के बाद वो वापस आकर स्टॉप लॉस हिट भी हो जाता है। तो ऐसे कोई मैं टेंशन नहीं लेता हूँ क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मुझे प्रॉफिट भी होता है, क्योंकि आप खुद ही इस तरीके से स्ट्रेटजीज़ को फॉलो अप करके देखना, खुद ही स्ट्रेटजीज़ को एक बार बैक टेस्टिंग करके देखना, आपको easily one is to three, one is to four percent का रेशियो आपको जरूर मिलेगा। हाँ, वन इज टू टू तो वो ईजिली बहुत बार आपको मिल ही जाएगा। तो फिर भी रिस्क लेने का कैपेसिटी हर किसी का अलग-अलग है। तो फाइनली जो ब्रेकआउट हुआ इसके बाद मैं इंतजार किया कब रिटेस्ट करेगा, तो रिटेस्ट करने के बाद यहाँ पे कंफर्मेशन किया और उसके बाद यहाँ से जर्नी होना स्टार्ट हो गया। और मज़ेदार बात यही है कि कंपनी के ऊपर मैंने ऐसे ही ट्रेड नहीं लिया, कंपनी सेल्स ऑलमोस्ट डबल के आसपास किया। एक्सपेंस को कंट्रोल करने के बाद नेट प्रॉफिट वन एट, वन हंड्रेड एटीन करोड़ से टू हंड्रेड फोर्टी एट करोड़ के आसपास देखने को मिला। बेस्ट तरीके से यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला है। बाकी इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर एफ एस डी एस पब्लिक, हर किसी के पास आपको अच्छा खासा यहाँ पे, उम, इन्वेस्टमेंट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी इसके ऊपर बेस्ट तरीके से परफॉर्मेंस हुआ। जहाँ पे कंपनी के सबसे जो बेस्ट पॉइंट लगा, कंपनी के कैश कन्वर्जन साइकिल्स, जो पहले 230 दिन, 350 दिन के आसपास लग रहा था कैश कन्वर्जन साइकिल्स, आज वो 99 डेज लग रहा है। मतलब कंपनी जो प्रोडक्शन कर रहा है उस प्रोडक्शन को कस्टमर को बेच रहा है और कस्टमर से जो पैसा मिल रहा है, ये जो साइकिल्स है, इस साइकिल्स ऑफ पीरियड को कहा जाता है कैश कन्वर्जन साइकिल्स। तो कैश कन्वर्जन साइकिल्स जितना जल्द से जल्द रहेगा उतना ही कंपनी का ग्रोथ होने वाला है। क्योंकि मान के चलिए आपका एक दुकान है, आप दो कस्टमर, तीन कस्टमर को माल दिया, एक कस्टमर ने आपको 10 दिन के बाद पैसा दिया, एक कस्टमर ने आपके 30 दिन के बाद पैसा दिया और एक कस्टमर ने आपके 60 दिन के बाद क्या पैसा दिया। तो आपका जो टोटल एवरेज निकल कर आएगा करीबन करीबन अराउंड आप 30 के ऊपर, अ, बोल सकते हैं। तो 30 के ऊपर आपको एवरेज मतलब 30 दिन के बाद आपको पैसा मिल रहा है। तो जितना जल्द से जल्द पैसा आपको मिलेगा उतना ही आप उस बिजनेस को ग्रोथ कर पाएंगे, नया प्रोडक्ट खरीदारी कर पाएंगे, उसके हिसाब से कस्टमर को बेच पाएंगे। इस चीज़ों को समझिए, समझ कर काम करिए। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, मेरे वीडियो से कोई भी डेटा, कोई भी अपडेट आपको एज ए रिकमेंडेशन के हिसाब से नहीं दिया जा रहा है, टोटली आपको एडुकेशन पर्पस में शेयर किया जा रहा है। अगर काम करना है सारी चीज़ों को समझ कर सीख कर काम करिए। ब्लाइंडली किसी कंपनी के ऊपर ट्रेड मत लेना, क्योंकि हर किसी का अलग-अलग ओपिनियन है इस कंपनी के ऊपर, सॉरी इस मार्केट के ऊपर, तो प्लीज़ उसके ऊपर काम करिए। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है एंजल वन। तो एंजल वन के बारे में बात करूँ तो कंपनी मेरा one of my favourite company है, क्योंकि स्टॉक ब्रोकिंग इंडस्ट्रीज़ में सबसे पुराना और ट्रस्टेड कंपनी है एंजल वन। ट्रस्टेड मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस में कभी भी मुझे कोई खराबी देखने को नहीं मिला। क्योंकि देखिए सेल्स में, सेल्स देखने के बाद ही आपको पता चलेगा कि कंपनी में कितना पोटेंशियल है। क्योंकि 307 करोड़ से 597, 749, 1000, तो एक अलग लेवल का कंपनी का सेल्स यहाँ पे देखने को मिले। एक्सपेंस भी कंपनी कंट्रोल में रखे, जिसके चलते कंपनी का नेट प्रॉफिट 73 से 165, 228 और 260 इस लेवल तक कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ देखने को मिले। बेस्ट तरीके से यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ देखने को मिले। और एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर एफ एस डी एस पब्लिक, हर किसी के पास अच्छा खासा बेस्ट तरीके से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी देखने को मिला है। और मज़ेदार बात यही है, कंपनी का जो बैलेंस शीट है वो आपके रिजर्व बढ़ता हुआ देखने को मिले, कंपनी का बोरिंग्स भी बढ़ता हुआ देखने को मिले। हाँ, बोरिंग्स जो बढ़ा वो उतना हाई लेवल में नहीं बढ़ा। मान लेता हूँ इस बार कंपनी का हाईएस्ट बोरिंग्स है, मगर इस बोरिंग्स को अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक चीज़ नोटिस आपको जरूर देखने को मिलेगा, कंपनी के हाथ में साढ़े सात हज़ार करोड़ के आसपास कैश है और कंपनी सिर्फ पंद्रह सौ करोड़ के आसपास कर्जा लिया, तो क्या कंपनी इस पैसे को मिटा नहीं पाएंगे? ईजिली मिटा सकते हैं, अभी भी छः गुना पैसा भी मिटा सकते हैं, इतना हाथ में कैश है। तो एक पॉजिटिव पॉइंट यही है कि कंपनी के cash conversion sorry cash equipment जो है, हाथ में जो कैश है वो बहुत ज़्यादा है, इसके चलते कंपनी ईजिली बिजनेस को रन कर रहा है। और रेशियोज़ के बारे में बात करें तो कंपनी के रेशियोज़ भी अच्छा खासा देखने को मिले। पहले तीन सौ साठ दिन, सात सौ दिन तक लग गया, लग मतलब लगता हुआ देखने को मिल रहा था हाथ में कैश आने में। और अभी जो कस्टमर है इसका, जिसको वो सर्विसेज देते हैं, वहाँ से कैश कितना दिनों में आ रहा है, सिर्फ फोर्टी सिक्स डेज में। तो सबसे कम दिनों में कंपनी हाथ में पैसा लेकर आ रहा है, तो इसका मतलब एक बेस्ट परफॉर्मेंस कंपनी को वो देखने को मिले। अभी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कंपनी के ऊपर, और कुछ ही दिनों के बाद एटीन्थ ऑफ अप्रैल कंपनी के रिजल्ट आने वाला है क्वार्टर फोर का। तो रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा कि कंपनी का परफॉर्मेंस किस तरीके से हुआ। बाकी टेक्निकली चार्ट पैटर्न में मैं पहले ही बोल चुका हूँ, लंबा जर्नी होने के बाद कभी ना कभी वो रिटेस्ट करेगा, उसके बाद कंपनी यहाँ से रीबैक करने का चांसेस लेंगे। तो फाइनली इस रेंज को, अगर इस रेंज को मैं मार्किंग करूँ तो कंपनी इसके ऊपर एक सॉलिड स्ट्रांगली एक ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिले, ऐसे रिटेस्ट करने के बाद ही वो बाउंस बैक कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मेरा कोई टेन नहीं है, क्योंकि मैं इंतजार कर रहा हूँ यहाँ पे एक अगर कप बने उसके बाद अगर हैंडल बने तब एंट्री लूँगा, मगर कप बनने में बहुत टाइम अभी बाकी है, तो इसके लिए इंतजार मुझे करना पड़ेगा। बाकी आपकी क्या राय है जरूर कमेंट्स करना, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।